नमस्कार दोस्तों, लीड इंडिया के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है legal notice क्या होता है, legal notice से क्या फायदे होते हैं और आपको कब legal notice भेजना चाहिए, अगर आपके पास legal notice आया हो तो उसका क्या करना चाहिए। यह लगभग बहुत सारे लोगों के सामने legal notice आता है या उन्हें भेजना होता है, लेकिन ठीक तरीके से मालूम नहीं होता है कि legal notice भेजने से होगा क्या। तो इस वीडियो में आप जान पाएंगे मीनिंग ऑफ legal notice और आप कैसे भेज पाएंगे, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि legal notice क्या होता है। legal notice को अगर हम दूसरे शब्दों में देखें तो उसको एक तरीके सिविल थ्रेट भी बोलते हैं। सिविल थ्रेट का मतलब ये हो गया कि अगर किसी ने कोई गलती की हुई है ना, तो आपका एक तरीके से नोटिस जब उसको जाएगा तो उसके लिए थ्रेट होगा, उसको डर लगेगा कि भैया अगर हमने इसको अवॉइड किया तो हो सकता है मुझे जेल जाना पड़ जाए, हो सकता है कि मेरे लिए कोई दिक्कत हो जाए। तो ये एक तरीके से सिविल थ्रेट भी होता है। तो अब सवाल ये आता है कि आप legal notice को भेज कब सकते हो। इसके कुछ मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूं कि कब भेज सकते हैं। अगर आपके साथ किसी भी प्रकार का धोखा हुआ है या कोई सिविल रॉन्ग हो गया है, यानी कि सिविल रॉन्ग जिसमें कि किसी ने आपको मारा पीटा तो नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ किया है जो आपको बड़ा अजीब सा लग रहा है, गलत लग रहा है, आपका कुछ नुकसान हो गया है, तो उसको सिविल रॉन्ग बोलते हैं। अगर किसी ने आपको चेक दे दिया, चेक बाउंस हो गया। अगर आपने किसी को पैसा दिया, पैसा वापस नहीं दे रहा है। अगर आप मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में हैं, मान लीजिए कि आप दोनों हस्बैंड वाइफ के बीच में लड़ाई झगड़ा हो रहा है और आपको समझ नहीं आ रहा है इसकी शुरुआत कहां से करें, इस स्थिति में भी हो सकता है। या किसी ने आपका मानहानि कर दिया है, इन सभी स्थिति में आप legal notice भेज सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ स्थिति हो सकती है जो आप फोन पे बात करोगे तो हम आपको गाइड कर सकते हैं। और फोन पे बात करने के लिए आपको double eight double zero triple four triple five पे कॉल करना है। ये सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक कॉल कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि legal notice हम भेज किसको सकते हैं। legal notice हम किसी भी कंपनी को भेज सकते हैं, किसी व्यक्ति को भेज सकते हैं, किसी संस्था को भेज सकते हैं, सरकारी या गैर सरकारी किसी भी विभाग को legal notice भेजा जा सकता है और उनसे सवाल जवाब किया जा सकता है। मान लीजिए कि legal notice भेजने के बारे में आपको ये तो पता चल गया, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि legal notice भेजने से फायदा क्या होगा। देखिए, जब भी आप legal notice भेजते हैं तो आप पूरा जो आपको आरोप आपका जो होता है वो प्रॉपरली ड्राफ्ट करते हैं, सामने वाले के को बताते हैं कि आपकी गलती की वजह से आपको कितनी मानसिक प्रताड़ना या फाइनेंशियल लॉस हुआ है, आप सब कुछ बताते हैं। तो सामने वाले को जब legal notice मिलता है तो वो उससे डरता है। उसमें यह भी लिखा जाता है कि अगर आपने इस legal notice में जो भी चीजें कही गई हैं उसको नहीं फॉलो किया तो फिर कोर्ट ही एक रास्ता बचा हुआ है, अगर कोर्ट जाएंगे तो जेल हो सकता है और बहुत सारी दिक्कतें हो सकती है। तो उस समय कोशिश करता है सामने वाला व्यक्ति कि जेल ना जाना पड़े, उसको कोई ऐसी चीज ना करनी पड़े और वो कॉम्प्रोमाइज की करने की कोशिश करता है। तो सबसे पहले legal notice भेजने से आपको सबसे पहला फायदा होता है कि कानूनी झंझट जो कि बहुत ज्यादा हो सकता था उससे बचने का रास्ता मिल सकता है और आसानी से केवल एक legal notice भेज के आपका, आपके जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्टेड किया जा सकता है। दूसरा कि आप एक टाइम लिमिट भी देते हैं कि इस टाइम लिमिट के अंदर ही आपको जवाब देना है, तो विद इन टाइम लिमिट आपको इसमें जवाब मिलता है और आप उस पर कुछ ना कुछ एक्शन ले सकते हैं। अगर legal notice का कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है तो आपके पास रास्ता है कि आप दोबारा legal notice भेज सकते हैं या फिर आप कोर्ट में जा सकते हैं और वो जो आपने legal notice में भेजा था वो कोर्ट के सामने हमेशा आप अपर साइड में रहेंगे कि आपने ऑलरेडी इसमें legal notice भेजा था लेकिन सामने वाले पार्टी ने उस पर कोई तवज्जो नहीं दिया, तो आपका जो पॉइंट है वो ज्यादा स्ट्रांग होता है कोर्ट के अंदर भी और कोर्ट में आप आसानी से केस को भी जीतते हैं। तो ये तो हो गया जब आपको legal notice भेजना है, लेकिन अगर आपने ही आपको legal notice किसी और का मिल गया हो तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको निश्चित रूप से किसी न किसी वकील से संपर्क करना चाहिए। हालांकि जब आपको भेजना हो तब भी संपर्क करना चाहिए। अगर आप लीड इंडिया में कॉल करना चाहते हैं तो नंबर मैंने आपको पहले ही बताया है। वेबसाइट का एड्रेस जो है leadindia.law है, leadindia.law पे विजिट करें, आप वहां से क्वेरी जनरेट कर सकते हैं या फिर हमें ईमेल कर सकते हैं care@leadindia.law पे ईमेल भी कर सकते हैं, हम आपकी पूरी सहायता कर सकते हैं। और अक्रॉस इंडिया कहीं पर भी legal notice भेजा जाना हो तो आप हमारे एसोसिएट्स के माध्यम से भिजवा सकते हैं। इसमें लीड इंडिया आपके केस को ठीक तरीके से अंडरस्टैंड करके समझ के आपको गाइड कर सकता है कि आपको कैसे legal notice भेजना चाहिए। Thank you so much for watching this video. Thank you.